सुजाता अपने पती नरेश और सास सरोज के साथ रहती थी नरेश एक चाय की दुकान पर काम करता था पर घर का खर्चा चलाना मुश्किल था एक दिन नरेश जब काम से घर लोटा तो सुजाता उससे बोली सुजाता तुम ऐसा क्या काम करोगी तुम तो जानते ही हो कि मुझे खेती करना आता है हमारे घर के आंगर में थोड़ी जगा है मैं सोच रही थी अगर मैं यहाँ ताजी भाजी उगालू तो बेच कर थोड़े पैसे आ जाएंगे ठीक है सुजाता अगर तुम्हारा मन है तो मैं तुम्हें मना नहीं करूँगा तुम सबजियां बेच लो मुझे कोई परिसानी नहीं है सुजाता बहू अगर तुमने ऐसा सोचा है तो मैं भी तुम्हारे इस काम में मदद करूँगी ठीक है माजी तो फिर हम कली बाजार से बीच खरीद कर लाएंगे मैं सोच रही थी माजी हम अलग-अलग तरह की सबजी उगाएंगे मेथी, पालक और साग का भी मौसम आ रहा है उसके साथ साथ बहुत सारी बढ़ियां-बढ़ियां सबजी उगा लेंगे ठीक है बहु, तुम्हारा इतना साहस देख कर मैं बहुत खुश हो मैं जानती हूँ, तुम्हारी मेहनत रंग लाएगी अगले दिन सुजाता अपनी साथ के साथ सबजीों को उगाने के लिए बीच खरीद कर ले आती है और खुब मैहनत से सुजाता और सरोज दोनों मिलकर आंगन में तरतर की सबजीों के बीच बो देती है तभी पडोसन जान किया जाती है अरे वा, क्या बात है, आज तो दोनों साथ बहु आंगन की सफाई कर रही है अरे ये क्या, तुमने तो अपने घर के आंगन को पूरा खेती बना डाला सबजीयां उगा रही हो, भाजी की दुकान खोलने का इरादा है क्या लो, घर बसा नहीं, लुटेरे पहले आ गए तुझे क्या खुश्बू आ जाती है कि हम कोई काम कर रहे है जानकी दीदी हम लोग सबजीयां उगा रहे हैं तुम तो जानती ही हो, अकेले के कमाने से गुजारा नहीं होता तो मैंने सोचा क्यों ना अपने इस आंगन में सबजीयां उगा कर बेज तो थोड़े पैसे आ जाएंगे, बस वही मा जी और मैं बीज पो रहे थे अच्छा, तो ये बात है, चलो ठीक है, तुम दोनों काम करो, मैं चलती हूँ अरे बहु, तु इसे नहीं जानती है, ये जानकी बहुत चालाख है, इसका पती तो अच्छी खासे दुकान पर नौकरी करता है बिचारा बहुत शरीफ है, पर इसकी तो वही गंदी आदत है, जो काम किसी को करता देख ले, वो बिलकुल वैसे करने लगती है अब तुम देखना, हमने ये सबजियां उगाई है न, ये भी अपने आंगर में उगाएगी कोई बात नहीं मा जी, अब करी क्या सकते हैं, उगानी होंगी तो उगालेगी, हम किसी को रोक तो नहीं सकते न पडोस में रहने वाली जानकी बहुत ही चाला कौरत थी, उसने भी अगले दिन अपने आंगर में सबजियों के लिए बीच पो दिये पर कहते हैं न, जब तक कोई कारी पूरी मेहनत से ना किया जाए, उस कारी का फल प्राप्त नहीं होता और यही हुआ, जानकी ने देखा देखी काम तो शुरू कर लिया, पर वो सुझाता की तरह मेहनत से सबजियां नहीं उगा पाई माजी देखो, हमारे आंगर में कितनी बढ़ियां मेथी पालक सरसो की खेती हुई है हाँ बहु, ये तो बहुत ही हरी हरी साग सबजियां उगाई है माजी, मैं आज से ही सबजियां बेचना शुरू कर देती हूँ बहु, कहे तो मैं बेचाओ नहीं माजी, आप इस सुम्रू में इतना काम थोड़ी करोगे मेरे होते हुए आप चिंता मत करो, मैं सब संभाल लोगी मैं टोकरे में सबजियां भर लेती हूँ सुजाता टोकरी में साग सबजी भर लेती है और गली-गली घूम कर वो सबजी बेचने लगती है अरे ये तो सुजाता दिखाई दे रही है ये तो बहुती बढ़ियां सबजी बेच रही है मेरे तो सारे बीच खराब हो गए एक पत्ता मेथी का नहीं होगा और ये तो ढेरो साग बेच रही है इसका तो कुछ करना होगा नहीं तो ये कुछी दिनों में मेर से जाद आमीर हो जाएगी जानकी के मन में इरश्या की भावना आ गए वो सुजाता को सबजी बेचता देख नफरत से भर गई और एक दिन उसने चोरी चुपे सुजाता के बगीचे में जहरीली दवाई छड़क दे सुजाता ने देखा इस बार उसकी सारी सबजियां खराब हो गए पालक और मेथी में कीडा लग गया माजी ये कैसे हो सकता है हमारी तो पालक मेथी बहुत अच्छी उखती है पर इस बार तो इसमें कीडा लग गया है देखो माजी सारा साख खराब हो गया अब हम क्या बेचेंगे कोई बात नहीं बहू एक बार दुबारा बीच फैला दो कुछ दिनों में दुबारा सबजियां उगाएंगी तब तक तुम जो ये सबजियां है इन्हें बेच लो अहां, वही करती हो कुछ दिनों का तो इंतजार करना ही होगा बड़ी मुश्किल से सुजाता ने थोड़ी बहुत पैसे जोड़ने शुरू किये थे तो यहां पर जानकी ने अपना रूप दिखा दिया सुजाता ने थोड़ी बहुत बची हुई सबजियां बेच दी अब जो पैसे जुड़े हुए थे क्या हुआ सुजाता तुम्हारा मन ठीक नहीं है कोई बात नहीं सुजाता तब तक तो मुझे भी पैसे मिल जाएंगे मैं देख रहा हूँ तुम बहुत महनत कर रही हो पर तुम्हारी सबजियां खराब कैसे हो गई भी तुम्हें तो बहुत बढ़िया भी जमीन में बोई थे हो सकता है वैसे ही कीडा लग गया हूँ अब दुबारा मैंने बीच बोई है थोड़ी मेथी पालक सरसो उगनी शुरू तो हुई है कुछ दिन और लग जाएंगे तब तक मुझे इंतजार करना ही होगा अभी तो सबजियां भी खत्म हो गई है तो मैं वो भी नहीं बेचने जा सकती बड़ी मुश्किल से गरीब सुजाता ने सबजियां बेचने का काम शुरू किया और बीच में जानकी ने अडंगा डाल दिया जानकी मनी मन बहुत खुश हो रही थी क्या बात है जानकी आज तो तुम बहुत खुश नजर आ रही हो अरे बात ही कुछ ऐसी है तुम्हें पता है जानकी अपने पती मनोज को सारी बात बताती है जानकी की बात सुनकर मनोज उस समय चुप हो जाता है पर उसे अपनी पत्नी का यह व्यवहार अच्छा नहीं लगता वो शाम के समय सुजाता की घर पहुँचता है मता जी सुजाता बहन जानकी की तरफ से मैं आप सबसे माफी मांगता हूँ मैं खुद चाता हूँ कि जानकी सीधे रास्ते पर आ जाए वो नफरत की रहा पर चल रही है नहीं बेटा मनोज मैं तो खुद तुम्हारी बहुत तारीफ करती हूँ मेरे लिए तो जैसा मेरा नरेश वैसे तुम हो बस थोड़ा दुख मुझे भी हुआ है सुजाता बड़ी मुश्किल से थोड़ा बहुत सबजियों का काम शुरू कर रही थी और बीच में कोई बात नहीं भाईया मैंने फिर से सबजियां बो दी है हाँ थोड़ा नुकसान तो हुआ पर कोई बात नहीं जानकी दीदी को जो अच्छा लगा उन्होंने वही किया पर भाभी मैं जानकी को सीधे रास्ते पर दाना चाहता हूँ जिसमें आप मेरी मदद कर सकते हो कैसी मदद भाईया मनोच चाहता था कि जानकी सीधे रास्ते पर आ जा यही मौका है जी माजी फिर शुरू हो जाते हैं बहू तुम्हें पता है साग कितना महगा बिक रहा है बहुत अच्छी कमाई हो जाएगी हमारी इस पार साग से पर माजी रूपा की सगाई में जाना तो बहुत जरूरी है वहां से आने में शाम हो जाएगी एक काम करते हैं न ये साग हम कल काट लेंगे हमारे घर कौन सा कोई चोरू चक्के आ रहे है जो ये साग लेकर जाएंगे क्यूं? सही कह रहे हो न? आ और क्या? मा मैंने भी छुट्टी ले ली है जल्दी से तयार हो जाते हैं फिर रूपा की सगाई में भी तो जाना है जाओ जाओ रूपा की सगाई में जाओ पीछे से साग का एक पत्ता भी नहीं छोड़ूंगी सारा का सारा साग तोड़ कर मैं बाजार में बेच आओंगी मेरे तो पैसे बन जाएंगे सब जानते थे कि ऐसा ही होने वाला है वो लोग रूपा की सगाई के बहाने घूमने के लिए चले गए कुछ घंटे बाद जब वो लोग लोटे तो उनका सारा बगीचा खाली था जानकी सारा साग तोड़ कर बेच कर आ चुकी थी अब सुझाता जानकी के पास गई जानकी दीदी क्या तुम्हें पता है हमारे बगीचे में से साग चोरी हो गया सारा का सारा साग तोड़ कर ना जाने कौन चोर बेचाया पर अब वो चोर बच कर नहीं चापाएगा उसे पुलिस पकड़ कर ले जाएगी तुझा था कि मुझे पुलिस का नाम सुन कर जानकी घबरा गई लेकिन पुलिस को कैसे पता चलेगा कि चोर कौन है अरे हमने अपने बगी चेक में एक वीडियो कैमरा लगा रखा है जिसमें सारे फोटो और वीडियो से चोर की तस्वीर आ जाएगी हमारी सबजियां पहले भी चोरी हो चुकी है इसलिए नरेश ये कैमरा लेकर आए थे ताकि अब की बार कोई सबजियां चुराए तो उस कैमरे में रिकॉर्ड हो जाए बस अब उस चोर की रिकॉर्डिंग हम पुलिस को दिखाने वाले है वो चोर सामने आ जाएगा और उसे सक्से सक्स सजा हो जाएगी कैमरा पर कैमरा कहा छुपा हुआ था मैंने तो नहीं देखा क्या कहा जानकी दिदी आपने मैंने शायद सही सुना सुजाता की बात सुनकर जानकी रोने लगती है और सुजाता से माफ़े मागती है तब तक सुजाता की साज सरोज, मनोज और नरेश वहाँ पहुँच चुके थे मुझे माफ कर दो मुझे जेल नहीं जाना मुझे पुलिस को मत दो तुम्हारी सारी सबसिया मैंने चुराई है और उस दिन दवाई मतलब तुम्हारी पहले जो सबसिया与 साघ खराब भुआ था उस पर मैंने दवाई छिड़की थी ताकि तुम पैसे कमा कर अमीर ना बन जाओ सुनो जी, इनको बोलो न मुझे पुलिस में ना पकरवाए मैं कुछ नहीं कर सकता जानकी, गलती तुम्हारी है, तुमने गलती की है अब उसकी सजा देना न देना, वो उनके हाथ में है क्योंकि तुम्हारी गलती से इनका नुक्सान हुआ है मुझे माफ कर दो सुजाता, माता जी, अब मैं ऐसी गलती कभी नहीं करूगी ठीक है, जाओ माफ किया, लेकिन खबरदार अगर आज के बाद सबजियों को खराब किया डरो नहीं जानकी दीदी, हम सब तुम्हें सिर्फ डरा रहे थे, तुम्हें कोई पुलिस नहीं पकड़ेगी तुमने अपनी गलती की माफी मांग ली, बस हमारे लिए यही बहुत है जानकी को सबक मिल जाता है, और वो सीधे रास्ते पर आ जाती है सुजाता फिर से सबजियां बेशने ले लिए, अब उसे भरोसा था कि उसे जानकी से कोई खत्रा नहीं है मनोज ने भी इंसानित का फर्ज निभाया और उसने उस गरीब परिवार का नुकसान बार-बार होने से बचा लिया सीता और गीता नाम की दो जुड़वा अनाद बहने अपने चाचा चाची के साथ रहती थी सीता गीता के माता पिता नहीं थे, बचपन में ही वे दोनों गुजर गए थे तब से सीता गीता अपने चाचा चाची के साथ ही रहने लगी पर उन बेचारी अनाद बच्चियों की चाची चंचला बहुत ही बुरी थी वो उन दोनों को बिलकुल नौकरानियों की तरह ही रखती थे कहां रह गई दोनों? कितनी देर्स की बाजार से सामान लेने गई हुई हो, अब आ रही हो चाची, रास्ते में तेज बारिश हो गई थी, इसलिए देर हो गई ये चीनी गिली कैसे हुई? जरूर बारिश में थैली भी गोई होगी चाची, राशन वाले भया ने जो चीनी की थैली दी थी न, वो फटी हुई थी हमें पता नहीं चला, तब ही चीनी में पानी चला गया, हमें माफ कर दो चाची आज तुम दोनों की खेर नहीं, तुमने इतना नुकसान कर दिया तुम्हारे माबाप हमारी चाती पर मूंग दलने के लिए तुम्हें दुनिया में छोड़ गए खुद तो उपर चले गए, और हमारे लिए मुसीबत छोड़ गए चंचला, तुम्हें शर्म नहीं आती, बेचारी बच्चियों के साथ इतना बुरा व्यवार करती हो, थोड़ा भगवान से तो डरो अब तुम क्या चाते हो, मैं माई के चली जाओं, एक बार चली गए ना तो लौट कर नहीं आओंगी, फिर ढूंटे रहना दूसरी चंचला, सीता, गीता पर हमेशा ही हाथ उठाती रहती थी, जिस कारण वे दोनों बच्चियां, रात के अंधेरे में सुबक सुबक करोती थी एक रात दोनों ने घर छोड़ने का विचार किया गीता, हम यह नहीं रुखेंगे, चाची बहुत मारती है हाँ, हाँ सीता, तू ठीक कह रही है, हम कहीं दूर चले जाएंगे सीता और गीता रात के अंधेरे में घर से निकल गई और चलते चलते एक पेड के पास रुख गई और उसी पेड के चबूतरे पर सो गई अगली सुबह उनकी आँख खुली तो और हुने देखा सड़क पर लोग गुजर रहे हैं बहुत से ठेले वाले वहाँ पर खड़े हैं सीता, बहुत भूख लगी है, चल हम कुछ खाते हैं पर गीता, हमारे पास पैसे नहीं है, बिना पैसो के हमें कोई भी खाने को कुछ नहीं देगा एक बार पूछते हैं न, शायद कोई दे दे, ठीक है, चला भाईया, आपके ठेले से कुछ खाने को दे दो, बहुत भूख लगी है तम दानों के पास पैसे हैं अरे, देखो, देखो, दोनों बहने एक शकल की हैं, लगता है, जड़वा है आहा, बिलकुल, और लगता है, दोनों अनात है भाईया, पैसे तो हमारे पास नहीं है तो मुफ्त में तुम्हें क्या मिलेगा, पैसे लाओ, तभी कुछ खाने को मिलेगा ठेले वाला भी दोनों को डाठी रहा था कि तभी एक व्यक्ति वहां आता है दीमा, इम बच्चियों को एक-एक पराठा बना कर दे, मैं पैसे दे दूँगा शुक्रिया, अंकल तुम दोनों कौन हो, बेटा? अंकल मेरा नाम सीता है, और ये मेरी छोटी बेहन गीता हमारी चाची हमें बहुत मारती थी, इसलिए हमने घर छोड़ दिया तुमारे माता पिता कहा है बच्चों? हमारे माबापू नहीं है अंकल, हम बच्पन से ही अपने चाचा चाची के साथ रहते हैं सीतो और गीता उस व्यक्ती के साथ आटो में बैट जाती है उस व्यक्ती का नाम राजेश था वो अपनी पत्नी के साथ मिलकर घर पर नूडल्स बनाने का काम करता था और नूडल्स के पैकेट बाजार में ठेले और रेस्टरेंट वालों को सप्लाई करता था सीता और गीता राजेश के साथ बाते कर रहे थी तभी राजेश के सीने में दर्द उठने लगा क्या हूँ अंकल आप ठीक तो हो लगता है इनके दिल में दर्द उठा है हमेने हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा तु चलो अंकल, चलदी से इन अंकल को हॉस्पिटल ले चलो सीता गीता ओटो वाले के साथ राजेश को हॉस्पिटल ले कर जाती है ओटो वाला राजेश को जानता था, वो राजेश की पत्नी को फोन करता है वो भी तुरंथ हॉस्पिटल पहुंचती है कुछ घंटों के बाद राजेश को होश आता है राजेश को डॉक्टर हार्ट में दिक्कत बताते है राजेश सीता और गीता को पत्नी से मिलवाता है अब क्यासा लग रहा है जी? मैं ठीक हूँ संध्या, चिंता मत करो ये सब तो जीवन में चलता ही रहता है बाकि इन बच्चियों से मिलो ये सीता गीता है, इधर आओ बेटा ये दोनों बच्चियां तो देखने में बिलकुल एक सी शक लगी है तुम दोनों जुड़वा हो जी आंटी, मेरा नाम सीता है और ये गीता अगले दिन डॉक्टर राजेश को छुट्टी दे देते हैं पर पूरा अराम करने के लिए कहते हैं राजेश को अपने काम की चिंता थी वो परिशान था कि काम कैसे होगा संध्या, माल बनाना, ले जाना सब दुकानों पर डेलिवरी करना ये सारे काम कैसे होंगे सुनो, आपकी तव्यत पहले जरूरी है पहले ठीक हो जाओ, तब तक हम जैसे तैसे गुजारा करी लेंगे अंकल, आप चिंता मत करो हम आंटी के साथ हैं हम आपके काम को रुखने नहीं देंगे हम, सीता बिलकुल ठीक कह रही है अंकल आप आराम करो दुकानों और ठेलों पर नूडल्स के अौडर डिलेवर करने के लिए जाने लगी एक दिन सीता संधिया से बोली आंटी, जब हम नूडल्स के पैकेट तयार कर सकते हैं तो क्यों ना हम अपना ही नूडल्स के एक स्ट्रॉल कोले इससे कमाई जादा होगी और हमारे खुद के बनाए हुए तरह तरह के नूडल्स बेच कर अच्छी कमाई कर सकते हैं हम यह आइडिया तो हमारे दिमाग में कभी आया ही नहीं क्या तो तुम ठीक रही हो राजेश मैं सोच रही हूँ सीता और गीता ठीक क्या रही है हम खुद के नूडल्स का स्टॉल खोलते हैं न शायद हमारी कमाई अच्छी हो जाए ठीक है संध्या पर बहुत मेहनद लगेगी तुम्हें सुबह उठकर सारी तैयारी करनी पड़ेंगी स्टॉल पर सारा दिन खड़े होकर नूडल्स बेचने होंगे या तुम ये कर पाओगी मुझे बस आपका साथ चाहिए और फिर मेरे साथ सीता और गीता जैसे इतनी प्यारी प्यारी बच्चियां भी तो है और फिर संध्या नी सीता और गीता के साथ मिलकर अपने ही बनाए नूडल्स को तैयार करके बेचने के लिए एक स्टाल किराए पर ले लिया सीता और गीता जुड़वा बहने थी लोग जब उन दोनों को स्टाल पर संध्या के साथ नूडल्स बनाते देखते तो आश्यरी चकित होते और वो इस पेशली उनके स्टाल पर नूडल्स खाने जरूर आते धीरे धीरे ग्राहक उनके स्टाल पर बढ़ने लगे और संध्या के नूडल्स स्टाल की अच्छी कमाई होने लगी संध्या सीता और गीता दोनों बच्चिया मेरे लिए बहुत भागेशाली बन कर आई है सच मुच तुम दोनों बच्चियां मेरे लिए बहुत लगी हो राजेश की तब्यत में सुधार आ जाता है अब वो नूडल्स के पैकेट की सप्लाई के साथ साथ अपने स्टॉल पर भी नूडल्स बनाने में संध्या और सीता गीता की मदद करने लगा और वो सफलता को छूने लगा एक दिन सीता गीता के चाचा ने उन्हें नूडल्स टॉल पर देख लिया सीता, गीता, मैंने तुम दोनों को बहुत ढूंडा मेरी बच्चियों तुम घर छोड़ कर क्यों चली गई सीता गीता की ये बात सुनकर राजेश और संध्या उन्हें गले लगा लेते हैं आखिरुन अनाद बच्चियों को माता पिता के रूप में राजेश और संध्या जो मिल गए थे और फिर बच्चियों को आशिरवाद देकर उनका चाचा आखों में आसू लिये चुप चाप वहाँ से चला जाता है